नमस्कार आप देख रहें के न्यूस की खाश पेशकेश मैं हूँ आपके साथ इसे शुक्लाब बात करेंगे मनोहट सरकार तरक्किया पार हर्याना की मनोहट लाल सरकार सभी वर्गों के हितों का खास तोर पढ़्यान रखती है चाहे वो रोजगार की बात हो या फिर करमचारियों के हितों की मनोहट सरकार नीती परक पारदर्शी फैसले लेने में देरी नहीं करती बता दे कि हाली में सरकार ने एचकी आरेन करमचारियों को बड़ी सौगात दी है ठेकेदारों के चंगू से बच्छाने के लिए आउस्सोर्सिंग पौरिसी को तर्क संगत बनाये गया है सरकार ने लगबग 90,000 से दिक करमचारियों का विबन विबागों में समायों जिन किया देखे रिपॉर्ट हरियाना में एचके आरेन करमचारियों को बड़ी सौगात मनुहर सरकार ने किये बड़े अलान ठेकेदारों के चंगूल से बचाने के लिए आउस्सोर्सिंग पौरिसी पौरिसी को तर्क संगत बनाया लगबग 90,000 से अधिक करमचारियों का विबन विबागों में समयों जिन हरियाना के मुख्यमंत्री मनुहर लाल ने कच्छे करमचारियों को ठेकेदारों के चंगूल से बचाने के लिए आउस्सोर्सिंग पौरिसी को तर्क संगत बना कर लगबग 90,000 से अधिक करमचारियों को विबन विबागों में समयों जित करके मनुहर तौफा दिया है तो वहें करमचारियों के नाम पर राजनिती करने वाले सो कॉल्ट करमचारी यूनियनों के प्रधानों को करारा जवाब भी दिया है जिसकी चर्चा देश भर में हो रही है बतादें कि कच्चे कर्मचारियों को EPF अंचदान वए ESI के नाम पठेकिदारों की द्वारा किये जा रहे शोशन की शिकायतों को मुख्यमंत्री निकमभीता से लिया है और कर्मचारियों को एक ही चत के नीचे सभी सुविथाएं मुहया कराने के लिए हरियाना कौशल रोजगार निगम का गठन करवाया है सरकार ने एक लाग स्यधिक युवाओं को दी नौकरी मुख्यमंत्री मनोहर लाल मानते हैं कि लोगतंत्र में कर्मचारी सरकार चलाने के लिए एहम कड़ी होता है इसी को ध्यान में रखते हुए गत 9 सालों में सरकारी कर्मचारें की नियमित भर्ती प्रक्रिया को पारदर्शी परीके से मेरिट आधार पर पूरा कर एक लाग 10,000 से अधिक युवाओं को नौकरी दी गई है इसके अनावा लगबग 60,000 से अधिक पदू की भर्ती प्रक्रिया विभिन्य चर्णों में है जिन विभागों में ततकाल कार्यबल की आविशक्ता है उसे पूरा करने के लिए हर्याना कौशल रोजगार निगम एक एहम भूमिका निभा रहा है बतादी कि 20 दिनों में विभागों की आवशक्ता के अनुसार कर्मचारियों को नौकरी के जौग ऑफ और लेटर किये जाते हैं आथवा इनुवर्स्टिय से निकलते हैं ग्रयजवेशन पौस्टगरशन के बाद उनको फ्री पास्पोर्ट देने के वस्तावी बने की है हजारों ऐसे बच्चे फ्री पास्पोर्ट लेकर के भी बाहर निकले हैं ताकि विदेश जाने के लिए उनको ये सुईधाएं ये दी जा सके तो मेरा आप से निवेदन है कि यदि आप HKRN के माध्यम से अपना नाम सुची में लिखाना चाहें ताकि हमारे पास एक डाटा बेंक ये त्यार रहे कि आपकी युगेता के इसाब से आपकी रैंकिंग के इसाब से कहीं भी आपको नौकरी दिलाई जा सके तो आप आज ही जो पोर्टल हमारा बना है HKRNL.ITI.GOV.IN इसको खुल करके इसको पंजी करन करें ताकि आप भी एक जिसको खना जी ये पंक्ती में एक Q में लग जाएं कि आपके रूम के रैंकिंग के साब से आपको भी काम की ओफर दी जा सके हम आपको काम की ओफर देते हैं यदि आप सुईकार करते हैं तभी आपको उसमें जोइनिंग कराई जाएगी इसमें भी आपको एक सुईधा जो है वो दी जायेगी आप हम जानते हैं सब कि सरकारी नोकरियां उनके एक सीमा है क्योंकि हर वर्ष 20 से 25 जार नोकरियां ही अन एवरेज ये निकल पाती है अब ये ठीक है कि पिछले कई वर्षों में हम सरकारी नोकरियां शायद उत्री नहीं दे पाए तो अभी आगा में इस 6 मैने के अंदर अंदर 60,000 नई नोकरियां ये हम देने जा रहे हैं बतादें की राजधानी चंडिगर में पहली बार मुख्यमंतुरी के डिजिटल बोर्ट लगे है देश के प्रतिष्टित विश्विविद्याले पंजाब यूनिवर्सिटी के शात्र भी मुख्यमंतुरी की भरती प्रिक्रिया के कायल है पिशले नौ सालों की मनोहर सरकार की उपलब्धियों के पहली बार चंडिगर के प्रमुक्चोराहू वर्सारवजनिक स्थानों पर डिजिटल बोर्ट लगे है रोस गाडन, आर्ट कॉलेज, रॉक गाडन और सुखना लेक सहित कई जिगहों पर साक्षिक भ्रह्मन के लिए आने वाले विद्यार्थी में डिजिटल विज्यापनों पर दर्शाई गए है वो बिन पर्ची, बिन खर्ची योगिता के अधार पर सरकारी नौकरी के बारे में गाइट से भी पूच सकते हैं इसके अलामा देश, विदेश से आने वाले सैलानी भी इन विज्यापनों में दिल्चस्पी दिखा रहे है वो दिजीवी वर्ग चाहे वो मीडिया से जुड़ा है या सहित्त से या फिर सिवल सोसाइटी से हर कोई ये जानकारी ले रहा है ये प्रभावशाली मनोहरलाल कौन है सियम मनोहरलाल का मानना है कि लोक्तंत में सरकार चलानी के लिए कर्मचारी एहम कड़ी होते है और इसी को ध्यान में रखती हुए नौ सालों में योगिता के आधार पर सरकारी कर्मचारी की नियमत भरती प्रिक्रिया पारदर्शी तरीके से पूरी की गई है और एक लाग देस हजार से अधिक युवाओं को नौकरी दी है साथ हजार स्यादा पदों पर भरती प्रिक्रिया विभिन चर्णों में है हरियाना कौशल रोजगार निगम उन विभागों को भरने में महत्रपूर बोमिका निभा रहा है जिसमें ततकाल कारेवल की आवश्यक्ता है लगभग बेज दिनों में विभागों की आवश्यक्ता के अनुसार कर्मचारियों को नौकरी की जाब ओफर लेटर जारी कर दिये जाते है मुख्यमंतरी मनोहलाल ने कहा है कि राजसरकार ने युवाओं को ठेकिदारी प्रिथा से मुख्ती दिलाते हुए हरियाना कौशल रोजगार निगम का गठन किया है इसके माध्यम से सैक्षनिक योग्यता आई आदविभिन मानदंडों पर पारदर्शी तरीके से नौकरी दी जा रही है और E.P.F.E.S.I. Labor Welfare Fund आधिका भी लाब दिया जा रहा है पहले से अनुबंध आधार पर कारेरत 1.08 लाक्स अधिक मैनपावर को निगम में समयोजित किया गया है इसके अलावा अनुबंध आधार पर 17,785 नए कर्मी भर्ती किये गये है आगामी 6 महीने में 7,000 होंगी भर्तिया बता दे कि पिछले दुनों मुख्यमंत्री मनुहर लाल निसीयम की विशेश चर्चा कारिक्रियम के तहत आधियो कॉन्फरेंसिंग के माध्यम से हरियाना कौशल रोजगार निगम के तहत लगे कर मचारियों से समबाद किया था इस दोरान उन्होंने कहा था कि पिछले 9 सालों में वर्तमान राजिसरकार ने 1,10,000 जिवाओं को बिना खर्ची वा पर्ची के योगिता के आधार पर सारकारी नौक्रिया दी है साथी आगामी 6 महीने में 60,000 और भर्तियां करने जा रही है पैसा वा अन्यलाब काम करने वालों को सियम अनोहर लाल ने कहा कि ठेकेदारों के माध्यम से अनुबंध आधार पर काम कर रहे कर्मचारियों को पूरा वेतन नहीं मिलता था EPF, ESI, Labor Welfare Fund आधकी सुविधार नहीं दी जाती थी इस प्रकार की कई शिकायती सरकार को मिलती थी और विभिन कर्मचारी संगों की मांग भी थी कि ठेकेदारी प्रता को बंद किया जाए कभी-कभी तो ठेकेदारों और विभागों के बीच एक naxis बन जाता था कि संख्या कुछ और बताये जाती थी कि 50 पदों पर मंजूरी ली जाती थी और वेतन भी 50 पदों का ही जारी किया जाता था लेकिन वास्तव में 40 या 45 को काम पर रखा जाता था कभी कभी तो नाम किसी का दिखाया जाता था और काम करने के लिए किसी अन्रे वेक्ति को भीज दिया जाता था उधारन के तोर पर रामचंद्र का नाम बताया जाता था लेकिन श्याम प्रसाद काम करता था और पैसे किया और मोहन प्रसाद को मिल गए इस प्रकार सरकार को और वेक्तियों को नुकसान होता था, इसने राजी सरकार रे ठेकिदारी प्रथा को समाप्त कर HKRN बनाया जो शायद किसी ने सोचा भी नहीं होगा, चोके सरकारी नौकरी के साथ साथ जब भी कभी किसी विभाग को और सोर्सिंग के नाते जुरूत पड़ती थी, तो करमचारियों को किसी ठेकिदार के माध्यम से लिया जाता था, और ये जो ठेकिदारी प्रथा थी, इसके अंदर क इतनी शिकायतیں हमको मिलते थी, कि ठेकिदारी के माध्यम से तनखा, दिखाने कुछ और देनी कुछ, साइन कराते थे पंदराजार पर या ठराजार पर, और देते थे गयाराजार अधर्वा, बारा हजार, और साथ में कभी कभी तो ठेकिदारों का और विभाग का इतना न चालिस या पैतालिस तो इस प्रकार के दोरे नुकसान सरकार का भी नुकसाद और जो व्यक्ति लगते थे उनका भी नुकसान और कभी कभी तो नाम किसी का देखाया जाता था और काम करने के लिए किसी और को भेज देते थे राम चंदर का नाम बताया श्याम प्रसाद ने का किया और मोन फसाद को पैसे बिल गए और ये जगडे लगातार बने रहते थे आखर ये सारी जिद्धान में आई तो हमने उसमें इस प्रकार का कारकम चलाया जिसमें सभी को सुविदा हुई सरकार को भी लाभ हुआ और काम करना व्यक्ति वो भी निश्चिन तोकर के काम करन और इस कौशल रोजगार निगम के माध्यम से एक प्रकार से ठेकदारी प्रथा उसकी समापती हुई जो के बहुत से ऐसे करमचारी संधन जो पहले से मांग करते थे ठेकदारी प्रथा को समापत किया जाए उन्हें ने कहा कि निगम की तहट लगाए गए सभी अनुबंधत करमचारियों को EPF, ESI, Labor Welfare Fund आधी की सुविधाएं दी जाती हैं यही नहीं करमचारियों का वीतन निगम द्वारा सीधिय उनके बैंक खातों में डाला जाता है निगम के तहट करमियों को सालाना 10 आकिसमिक अवकाश और 10 मेटिकल अवकाश का प्रावधान भी किया जाता है महिला करमचारियों के लिए मातरत्व अवकाश की सुविधा भी दी गई है अतना ही नहीं हमने उन कर्मचारियों को आईश्यमान भारत के चिरायों यूजना का लाप पी दीना शिरू कर दिया है जिनके परिवार की वाशिकाई तीन लाग रुपे तक है इसके लिए पंद्रा सु रुपे सालाना मामूली अंशदान लिया गया है अब ऐसे परिवारों को पंच लाग रुपे तक का सालाना मुफ्त एलाज मिलेगा निजी शेत्र में भी मिलेंगी रुजगार की अवसर विशेश चर्चा में सिया मनुहलाल ने कहा कि इस वर्ष्र से हर्याना कौशल रुजगार निगम की माध्यम से प्राइवेट सेक्टर में भी मैन पावर की निगती के लिए युवाओं की पहचानकी है इसके लिए उनका कौशल प्रस्थिक्षन किया जाता है प्राइवेट सेक्टर में निगती में मदद करने की सिवाएं शुरू करती गई है उन्होंने कहा कि हर्याना कौशल रोजगार निगम की डेटाबेस में विफिन प्रका की कौशल युद्ध मैनपावर बड़ी संख्या में उपलब्द है इससे निजी शेतुर के उत्योगों को उनकी जरूरत की अनुसार मैनपावर मिलेगा उनकी कौशल प्रस्थिक्षन लागत में भी कमी आएगी और साथ ही युवाओं को रोजगार की नए अवसर भी मिले विदेशों में मैनपावर की बड़ी मांग है हमारे बहुत से युवा गलत तरीके से और एजेंटों के माध्यम से लाग उरुपे खर्च करके विदेश में रोजगार प्राप्त करने जाते हैं कई मामलों में उनके साथ धोखा भी होता है कई युवा जीवन जोखिम में डाल कर डोंकी की माध्यम से विदेश जाते हैं हमने युवाओं को विदेश में रोजगार की अफसर उप्रब्द करवाने के लिए विदेश सहयोग विभाग भी स्थापत किया है हम हर्याना कौशल रोजगार डेकम की माध्यम से युवाओं को विदेश में रोजगार प माध्यम से उनके परिवारों की चिंता की जाती थी जब हमने ऐसे पुराने सब लोगों को भी हर्याना कौशल रोजगार निगा मर्थात एच के आरन में उनको पोर्ट कर लिया है और नए भी लोगों की जो आवशक्ता डिपार्टमेंट्स की थी उसकी पूर्ती भी एच के आरन के माध्यम से ये की जा रही है अगर मैं संख्या के बारे बताओं तो आज एक लाख आठ जार लोग ऐसे हैं जो पहले से काम कर रहे लोग वो एच के आरन पोर्टल पर पोर्ट हुए हैं और सत्रा हजार साथो पचासी ऐसे नए लोगों को भी इसमें रोजगार दिया है तो इस परकार से एक पारदर्शी तरीके से इस काम को किया गया है अब जो नए लगते हैं उनको कोई किसी की सफारश से ना किसी नेता की सफारश से बलके एक मेरिट के अधार पर उनकी परिवार की आये कितनी है व्यक्ति की योग्यता कितनी है और व्यक्ति रहता कहां है क्योंकि कम आये होने के नाते से योजना बनाई गई कि जहां व्यक्ति की आवशकता है काम करने की उसी ब्लॉक या उसके आसपास का व्यक्ति ही नोकरी मिले ताके इतनी कम आये में अगर उस सो किलो मेटर डेड़ सो मेटर दू जाता है तो उसके आने जाने की कठाई या वहां रहने की कठाई इसको भी हमने ध्यान किया है तो इस प्रकार से हमने जो पहले चरण में ऐसे लोगों को नोकरी दी जिनकी परिवार की आये एक लाख रुपया या इससे कम थी दूसरे चरण में एक लाख रुपय से लेकर के एक लाख रुपय असीर जार रुपय तक की जो आये के परिवार थे उनको नोकरी दी है तो ऐसे जो सब एक योग के परकार से इस काम को हमने आगे बढ़ाया है इसके लिए हर्याना कौशल रोजगार निगम ने विक्यापन निकाला है जिसमें इन देशों के लिए निर्मान श्वमे को सिक्यूर्टी कार्ड स्टाफ नर्स आधी की काम के लिए 10,000 मैन पावर की आवश्रक ताप बताई गई है इनमें 25 से 40 साल के आयो के एकशुक युवाओं को निगम की पोटल पर पंजिकरन करने को कहा क्या है ये पहली बार हो रहा है कि कोई राज़े सरकार अपने युवाओं को विदेश में रोजगार पाने में सीथे ही मदद कर रही है सीम की प्रदेश की युवाओं से अपील और न केवल नौकरी दी बलके इसके बाद हमने जो सरकारी करमचारियों को सुईदा हैं मिलती हैं उनमें भी बहुत सुईदा हैं दी हैं दस आकस अवकाश ऐसे ही दस मेडिकल अवकाश और महिला करमचारियों के लिए मात्रित अवकाश इसकी भी सुईदा हमने दी है जैसे आयोश्मान भारत और चिराईयो योजना के अंतरगत जो योजना बनाई गई उसमें ऐसे सब लोगों को जोके ये श्रेणी एक लाख असी जार से लेकर के तीन लाख की आये के बीच में आते हैं तो मात्र पंद्रा सुर रुपया उसका प्रीमियम देने के साथ ही उनको ये सुईदा उपलब्द कराई गई पंद्रा सुर रुपया एक साथ देने के बजाए मासिक एक सो परीस रुपया अपनी सेलरी में से कटा करके और इस सुईदा को इनको मोहिया कराया गया है ताके स्वास की द्रिख्षी से ऐसे सब परिवारों की जो आयश्मान योजना पांच लाख प्रति परिवार इसका स परिवारों हैं उद्द्योग पती हैं वो भी इस पोटल के माध्यम से पुनौकरी प्राप्त कर सकते हैं और साथ ही विदेश में रोजगार के लिए भी क्योंकि युवा शक्ति बहुत बड़ी आकांक्शा रखते हैं कि हम विदेशों में जाकर रोजगार करें बहुत शक बना कि डॉंकी जंप के माध्यम से उनका टेस्ट रादिव लेकर उसको भेजने लगे और बहुत से लोगों की तो जान जोखिम में भी आ गई तो इसको ठीक करने के लिए हमने हरियाना का जो हमारा विदेश सयोग विभाग है उसके माध्यम से विदेशों में नौकरी दे उनको रोजगार देने के लिए रेजिटेशन करने लिए कहा है और मुझे खुशी है बताते हुए कि लगबग 5,000 लोग ऐसा रेजिटेशन कर चुके हैं और अभी तो समय प्रयावत बाकी है इस समय में यदि लोग रेजिटेशन करते हैं तो उनका प्रस्रेक्शन करा करक यूतियां इसके अंदर अपना आवेदन कर सकते हैं और इन देशों में श्रमिक, सिक्यूरिटी गार्ड, स्टाफ नर्स, आदिविक के जो काम हैं इसको जो है उनके अंदर विजा जाएगा वहीं सिया मनोहर लाल ने प्रदेश के युवाओं से अपील की है कि वो कबूतर बाजी टोकी वा अन्य गलत तरीपों से विदेश बेचने वाले एजिन्टों की जासे में ना आएं इससे उनका पैसा और ग्यान दोनों का ही जोखिम होता है विदेश जाने के इच्छुक ह तो अपना कौशल निखारे और कानूनी प्रदेश का पालं करते हुए पूरे मनोबल के साथ विदेश में जाएं राजी सरकार आपकी पूरी मदद करेगा इसके तहत भर्तियों में SC, OBC, आरिश रेड़ी के लिए आरक्षन का भी पूरा प्राथान किया है सियम मनोहर लाल ने कहा कि हर्याणा कौशल रोसगार निखम अब सरकारी शीतर में अनुबंत आधार पर मैन पावर की नियूगती के लिए प्रात्मिक शूर्ट बनक्या है हर्याणा कोशल रोजगार निगम परिभाशित मान दंडों के अधार पर मैन पावर को नियुक्त करता है जिसका प्रात्मिक मापदंड नियुन्तम योगिता का आधार और पात्र आविदत के परिवार की आयकी इस्तिती है अब यह पोटल सभी के लिए खोल दिया गया है इस पर कोई भी पण्जिकरण करवाज़ जटा है सभी एकशुक्यो का उस्तित है कि शीगर से शीगर पोटल पर अपना पंजिकरण करवाएं पोर्टल पर पंजिकरत उम्मीदवारों में सिक कर्मचारियों का रोजगार के लिए चयन क्या हुजाए था और उन्हों ने कहा कि सबसे पहले निगम के माधियम से उन्हे योग्य उम्मीदवारों को रोजगार के लिए अवसर प्रदान किये जिनकी पारिवारिक वार्षिक आय एक लाग रुपे से कम थी अगले वर्यता उन रोजगार योग ये उमीदवारों की दी गई जिनकी पारिवारिक वार्षिक आय एक लाग रुपे से आधिक और एक लाग अस्ती हजार रुपे तक थी मुख्यमेंतरी मनुहलाल नी कहा कि साल 2023 से 2024 में हमने 2 लाग बीरोजगार युवाओं को राश्वय कोशल योगिता ढाजे के लिए कोशल प्रसेक्षन प्रदान करनी का लक्षे रखा है इसके लिए हर्याणा कोशल विकास मिशन के माध्यम से विशिष्ट प्रसेक्षन और पाटिक्रम चलाए जो नहीं है अभी तक 80,000 युवाओं को कोशल प्रसेक्षन प्रदान के अता चुका है ताकि वो भी पैरों पर खड़ी हो सके और साथ ही युवाओं को आधुनी के रोग जिगार परक विश्व का सेक्षन और प्रसेक्षन अप्रदा करवाने के लिए श्री विश्व कर्मा कोशल विश्व वेद्याले के स्थापना भी की गई है वहें मुख्यमंत्री ने जन संभाद पोर्टल पर दर्जश शिकायतों और सुझावों को लिएकर पांच विभागों की शुक्रिवार को अपने निवास संद कबीर को तीर में समीक्षा बैठक की उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिये कि जन संभाद पोर्टल पर आई शिकायतों को गंभीता से लेती हुए उनका जल्द समधान करी सीम विंडो पर आई शिकायत पर उचते कारिवाई नगरने के मामले में मुख्यमंत्री मनुह लाल ने एचसवीपी रिवाडी के संपता अधिकारी वे जोकुमार को नलंबित कर दिया है बता दे कि रिवाडी निवासी सविता ने उनके प्लॉट की गलत डिमोक्रेशन कराने की सीम विंडो पर शिकायत दी थी इसके बाद ये कारिवाई की गई है Special Desk News, Indriha